चलिए बच्चों देखिए स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 18, अठारहवां क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और क्या पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को, क्या कह रहा है, if Q zero comma one is equally distance from P five comma minus three and R x comma zero, find the value of x, also find the distances Q R and P R. Q R भी निकालना है, PR भी निकालना है हमें, ठीक है। QR और PR बाद में निकालेंगे, पहले x की वैल्यू निकालेंगे तभी तो निकाल पाएंगे हम इन दोनों की डिस्टेंस भी। हमें पहले क्या निकालेंगे, पहले हम x की डिस्टेंस, और x की डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, बाय यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला। और डिस्टेंस फॉर्मूला से हम क्या करेंगे, दोनों को इक्वेशंस को हम बराबर रख देंगे। एज गिवन कि हमें दे रखा है कि Q जो है इक्वली डिस्टेंस है P और R से, ठीक है। सॉल्यूशन करते हैं, देखो एज गिवन Q क्या है, equidistant है from P and R, P और R से, ठीक है। देयरफॉर क्या होगा हमारा, QR बराबर होगा PR के। QR क्या होगा, सॉरी QR, QR बराबर होगा QP के। Q हमारा दोनों के लिए बराबर है तो QP बराबर QR होगा। ये बात क्लियर। चलो तो ये बात क्लियर, मतलब ये दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस निकाल लो, इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस निकाल लो बाय यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला। तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है, डिस्टेंस फॉर्मूला कहता है x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक, बराबर बराबर हमने वही देखो distance formula x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक भाई। अब देखो इसको रखो जरा, वैल्यूज को रखो, इनको पुट करो। जीरो माइनस पाँच, जीरो माइनस पाँच का whole square plus one minus three, minus three मतलब प्लस हो गया, क्यू पी, क्यू आर, पहले तो क्यू आर है भाई, पहले हमारे पास इधर क्यू आर है, ध्यान रखना, ये गड़बड़ी मत करना। देखो हालांकि आंसर सही आएगा लेकिन जो वैल्यू जो चीजें हमने ऊपर लिखी है वैसे ही तो करेंगे, ठीक है ना। या फिर एक काम कर लो, इन दोनों को आपस में अलट पलट कर लो। एक काम करो, ये भी लिख सकते हैं कि भाई क्यू पी बराबर होगा क्यू आर के। अब एज इट इज लिख दो। अब क्यू पी, पहले क्यू पी जीरो माइनस पाँच का होल स्क्वायर और one minus three, one minus three मतलब जीरो माइनस पाँच का होल स्क्वायर और हो गया वन माइनस थ्री यानी one plus three, one plus three का होल स्क्वायर। चलो भाई अब देखो पाँच का स्क्वायर हो गया पच्चीस प्लस इसका कितना हो गया नौ हो गया है ना, कितना हो गया सॉरी चार, चार चौक सोलह हो गया ना, चार चौक सोलह, तो ये कितना हो गया पच्चीस और सोलह, भाई एक कम करो पंद्रह, पंद्रह और पंद्रह, पच्चीस, तीस, चालीस और एक इकतालीस, फोर्टी वन हो गया। कितना हो गया, फोर्टी वन हो गया। अब ये तो फोर्टी वन हो गया बराबर है ना, बराबर चल रहा है अभी, बराबर बराबर क्या है हमारा इधर, इधर है हमारे पास देखो Q R zero minus zero minus x का होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस प्लस वन माइनस सिक्स का होल स्क्वायर, वन माइनस सिक्स का होल स्क्वायर। अब जीरो माइनस एक्स मतलब माइनस एक्स हो गया, माइनस एक्स मतलब एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस ये कितना हो गया, ये हो गया माइनस पच्चीस, ठीक है, ये हो गया पच्चीस। अब ये हो गया x square plus twenty five और एक तरफ हो गया माइनस कितना हमारा माइनस मतलब अंडर रूट है फोर्टी फाइव। अब एक काम करें, हम इसको सॉल्यूशन, इसका समाधान करने के लिए क्या करें, इसका समाधान करने के लिए हम स्क्वायर बोथ साइड कर देते हैं। हम यहीं पे कर लो, देखो स्क्वायर बोथ साइड, काम करो इस लाइन को भी हटा दो और यहीं पे स्क्वायर बोथ साइड कर लो, यहाँ ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ का वर्ग करने पर तो ये क्या मिलेगा, पच्चीस प्लस एक्स बराबर x square plus twenty five, ये मिलेगा। अब देखो यहाँ पे, अब देखो तो क्या होगा, सॉरी पच्चीस प्लस सोलह, एक्स क्यों लिख रहे हैं इसको हम, पच्चीस प्लस सोलह। अब देखो पच्चीस से पच्चीस तो कट गया, एक्स स्क्वायर बराबर सोलह आ गया, एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया सोलह, तो इसका मतलब एक्स का मान कितना आ गया भैया, चार आ गया। एक्स का मान कितना आया, चार आया। तो कहने का मतलब पॉइंट क्या निकल के आया, पॉइंट निकल के आए हमारा P हो गया पाँच कॉमा माइनस तीन और Q हो गया हमारा कितना, चार कॉमा छः, चार कॉमा छः हो गया। अब मुझे QR निकालना है और PR निकालना है, QR and PR। तो QR कैलकुलेट करो, देखो QR, ये R है, ये कितना है हमारा R, ये मेरा R निकला है चार कॉमा छः और P है, P तो दे ही रखा है, R निकला है चार कॉमा छः। अब क्या निकालना है हमें, QR निकालना है, एक तो QR कैलकुलेट करना है, ठीक है, और दूसरा, दूसरा मुझे क्या कैलकुलेट करना है, PR, एक PR कैलकुलेट करना है, PR, ठीक है।
इन दोनों को कैलकुलेट कर लेते हैं, क्या मान निकल के आएंगे। X का मान तो हमने निकाल लिया, एक वैल्यू आ चुकी है हमारे पास फोर, ठीक है। अब इनकी और निकाल लेते हैं। इनको कैलकुलेट कैसे करेंगे, वही डिस्टेंस फॉर्मूले से ही करेंगे बच्चा। डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है हमारा, डिस्टेंस फॉर्मूला कहता है, देखो QR के रूप में ये हमारा Q है, Q को मैं इधर ही लिख लेता हूँ देखो, ताकि हमें समस्या ना हो। Q है मेरा क्या, Q है मेरे पास जीरो कॉमा एक। अब मुझे निकालना है QR, Q R, Q R निकालना है ना, देखो ध्यान देना, ये दोनों कैलकुलेट करने जा रहा हूँ। QR, ठीक, QR देखो, QR जीरो माइनस एक का whole square plus minus one six, one minus six का होल स्क्वायर कितना हो गया भाई, ये तो वन हो गया, प्लस ये पचम पच्चीस हो गया, यानी कि स्क्वायर रूट छब्बीस। ये आ गया हमारा कितना, छब्बीस आ गया स्क्वायर रूट में। QR निकाल रहे हैं ना, QR जीरो माइनस चार, जीरो माइनस वन क्यों लिखा हमने, जीरो माइनस चार, जीरो माइनस चार माइनस चार मतलब हो गया सोलह, जीरो माइनस चार ये हो गया हमारा सोलह, सोलह पच्चीस कितना हो गया, सोलह पच्चीस अभी हमने जोड़ा था इकतालीस, कितना हो गया बेटा, फोर्टी वन हो गया, फोर्टी वन। तो QR निकल के आया फोर्टी वन। और PR देख लेते हैं, PR, PR के लिए क्या करेंगे, PR देखो पाँच माइनस चार का होल स्क्वायर प्लस माइनस तीन माइनस छः का होल स्क्वायर, ये हो गया देखो एक का स्क्वायर है ना, तो ये तो हो गया वन, और ये हो गया माइनस नौ का स्क्वायर मतलब इक्यासी प्लस वन इक्यासी, तो ये कितना हो गया भैया, अंडर रूट में बयासी आ गया, under root fifty two, eighty two. एक आंसर, दो आंसर और तीन आंसर, तीन आंसर निकल आए, यानी कि forty one, eighty two, forty one, eighty two और फोर, फोर्टी वन, एटी टू और फोर, फोर प्लस माइनस, देखो हाँ प्लस माइनस भी लिख सकते हो इसको, कोई समस्या नहीं है। यानी कि जब स्क्वायर की वैल्यू हम निकालते हैं, स्क्वायर मतलब जो हमारी स्क्वायर रूट की वैल्यू होती है, x बराबर फोर होगा अंडर रूट में। इसको ऐसे भी समझो, देखो इसको प्लस माइनस फोर क्यों लिखा है यहाँ पे, इसको ऐसे भी समझ सकते हो, एक्स स्क्वायर बराबर दिया है सोलह, समझो इसको क्या दिया बेटा, सोलह दिया, एक्स स्क्वायर माइनस सोलह बराबर जीरो कर सकता हूँ, एक्स स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर बराबर लिख सकता हूँ। इसको क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी, यानी कि हमारा x प्लस चार एक्स माइनस चार बराबर जीरो। अब ये क्या हो गया, x बराबर प्लस माइनस चार आ गया।
तो ऐसे भी किया जा सकता है, मतलब एक्स स्क्वायर बराबर सिक्सटीन को क्या लिख सकते हैं, एक्स बराबर प्लस माइनस फोर, तो इसको हम प्लस और माइनस फोर कर सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए इस तरीके से दिया है, ठीक है। तो x की जो वैल्यू हुई वो प्लस और माइनस दोनों की हुई, दोनों की रख सकते हो, दोनों की रखने पे वैसे वैल्यू सेम ही आएगी, चेक कर लेना एक बार, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन आया समझ में, जल्दी बताओ। तो हर तरह का क्वेश्चन करना है, हर तरीके का क्वेश्चन हम कराएंगे, जो भी बुक में दे रखे हैं वो भी, और साथ में और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो रिगार्डिंग एग्जाम में आते हैं, बोर्ड में पूछे जाते हैं, वो हर तरीके के क्वेश्चन हम यहाँ सॉल्यूशन करने वाले हैं। और प्रैक्टिस करने के लिए invictaa app play store से डाउनलोड कर लो, वहाँ पे ढेर सारे क्वेश्चन दे रखे हैं आपके जो एग्जाम बोर्ड में आए हैं, पी वाई क्यूज वगैरह, और साथ में बुक्स के जितने भी बुक में आपके एनसीईआरटी के जितने भी बुक में जितने ही क्वेश्चन दे रखे हैं सभी का वीडियो सॉल्यूशन यहाँ पे अवेलेबल है।